जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, जब आपके ऊपर सवारी आने वाली होती है तो उससे पहले माता काली आप लोगों को हर एक चीज़ के संकेत देकर जाती है, जो कि आप लोग समझ नहीं पाते हो। आप अपना सपना जो है आँख बंद कर कर देखते हो, फिर उसको दिमाग से निकाल देते हो। उस चीज़ को आप लोग नोट ही नहीं करते कि भाई इस तरीके का सपना क्यों दिखा। अक्सर दोस्तों ऐसा होता है कि हमारे साथ कुछ भी दुर्घटना होती हो, कुछ भी हो रहा हो, तो हमें भगवान भी संकेत देता है। तो उसी तरीके से हमें माता काली भी संकेत देती है, जिसको आप लोग समझ नहीं पाते हो। तो आज आपको बताऊंगी, जब आपके ऊपर सवारी आने वाली होती है, चाहे किसी भी देवी की आए, चाहे किसी भी देवता की आए, तो आपको उससे पहले क्या संकेत मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलती रहेगी जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ, जब आप लोगों के ऊपर यानी कि आप अपनी पूजा पाठ करते करते आप लोगों को समय हो जाता है, फिर उस समय के बाद जब आपके ऊपर सवारी आने वाली होती है, चाहे वो किसी भी देवी की हो, चाहे वो किसी भी देवता की हो, जब वो आप लोगों के सर पे सवार होने वाली होती है, शरीर में सवार होने वाली होती है, तो उससे पहले आप लोगों को माता काली बहुत सारे संकेत देकर जाती है, जिसको आप लोगों को समझना चाहिए। तो दोस्तों, जब आप लोग सपने के माध्यम में आप लोग सोते हो और आपको सपने में अगर ये संकेत दिखता है, यानी कि इस तरीके का अगर आपको सपना दिख रहा है, तो समझ लो आपके ऊपर सवारी आने वाली है। जैसे कि आपके खुद यानी कि सपने के माध्यम में आप ही सपना देख रहे हो और आपके ऊपर ही माता काली की सवारी आ रही है या किसी भी देवता की आ रही हो, चाहे देवी की आ रही हो, आपके ऊपर आ रही है, ठीक है, सपने के माध्यम में। पहले इस तरीके का सपना आपको दिखाई नहीं देता था, फिर अचानक से जब आप पूजा पाठ करते गए करते गए, फिर उसके बाद दिखाई दे रहा है इस तरीके का सपना। तो दोस्तों, आपके ऊपर माता काली की सवारी आ रही है सपने के माध्यम में, ठीक है, और आप खूब खेल रहे हो, चाहे अपने घर में खेल रहे हो, चाहे फिर मंदिर में, चाहे फिर कहीं भी आप लोग खेल रहे हो, ठीक है, माता काली की सवारी आप लोगों के ऊपर आ रही है। और यहाँ तक कि आप हर एक व्यक्ति का इलाज भी कर रहे हो, उसे ठीक भी कर रहे हो। अगर आप लोगों को इस तरीके का सपना दिखाई देता है तो भाई आपको मैं गारंटी के साथ बता सकती हूँ कि वो जो सपना आपको दिख रहा है वो संकेत आपको माता काली ने दिया है और आने वाले समय में आपके ऊपर माता काली की सवारी सौ परसेंट आएगी और उसे कोई भी रोक नहीं पाएगा।
ये जो सपना मैं आपको संकेत बता रही हूँ, ये संकेत हर एक किसी भी भगत को, भक्ति करने वाले को, सेवक को नहीं दिखाई देते। ये केवल उनको ही दिखाई देते हैं जिनसे माता काली प्रसन्न रहती हैं और जिनके शरीर पे आकर खेलना चाहती है, उनको ही इस तरीके के सपने दिखाई देते हैं जो कि आगे जाकर अपनी लाइफ में भगत बनेंगे। जब समझ लो माता काली आपको इस तरीके का संकेत दिखाती है सपने के माध्यम में, तो उसके बाद आप लोगों के ऊपर माता काली की जब सवारी आ जाती है तो आप लोग एक अच्छे भगत भी आसानी से बन सकते हो, क्योंकि जब सवारी आने लगती है तो वो भगत ही कहलाता है, चाहे वो कोई भी इंसान हो। बस उसे गुरु की ज़रूरत होती है, वो चाहे गुरुमुख हो या ना हो, वो बाद में भी गुरुमुख हो सकता है जब उसके ऊपर सवारी आने लगे, चाहे वो पहले सवारी उसके ऊपर आ नहीं रही, पहले भी गुरुमुख हो सकता है। तो ये जो इस तरीके के सपने हैं ये हर किसी को नहीं दिखाई देते, ये उनको ही दिखाई देते हैं जिनके ऊपर सवारी आने वाली होती है उनके आने वाले समय में। केवल उन्हीं व्यक्ति को ये सपने में संकेत दिखाती है माता काली। और दूसरी बात, आपके ऊपर कौन से देवता की सवारी आने वाली है, कौन सी देवी की सवारी आने वाली है, ये बात भी आपको माता काली सपने के माध्यम में आकर संकेत देकर जाती है। यानी कि मान लो आपके ऊपर जो भी सवारी आ रही हो वो अपना नाम बताएगी, ठीक है, तो आप समझ लेना कि जब भी आपके ऊपर सवारी आएगी तो वो उसी देवी की आएगी जो अपना नाम बता रही है, चाहे वो देवी हो चाहे वो देवता हो, जो भी नाम अपना बता के जा रहा है आपके सपने के माध्यम में सवारी रूप में आप खेल रहे हो तो आपको वो नाम बता रहा है, या आपकी फैमिली में कोई भी बैठा हो आपके आसपास, दोस्त हो, मम्मी पापा कोई भी हो, उस वो आपके ऊपर जो सवारी आ रही है वो आपसे बात कर रहा है, यानी कि सवारी से बात कर रहा है, तो वो उसको बता रही है कि मैं इधर की देवी हूँ, मैं ये देवी हूँ या वो देवता हूँ, जो भी अपना नाम बताती है, तो समझ लेना कि आपके ऊपर वो ही सवारी सबसे पहले विराजमान होएगी। सबसे पहले यानी कि वो ही सवारी आप लोगों के ऊपर आकर खेलेगी। फिर उसके बाद चाहे कोई भी देवी आती रहे, चाहे कोई भी देवता आता रहे, चाहे फिर आपके ऊत पितर भी आते रहें, उसका कोई वो नहीं होता। यानी कि माता काली जो है सपने के माध्यम में आपको पूरा चिट्ठा आपका खोल कर दे जाती है, पर आप समझ नहीं पाते हो उसको। उसको समझने के लिए थोड़ा माइंड होना चाहिए, वो आपके अंदर है या नहीं है ये मुझे नहीं पता, पर आप लोगों को इन वीडियो से तो ज्ञान मिल ही रहा होगा, जो अनजान है उनको ज्ञान पक्का मिल रहा होगा। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें।